अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। दोस्तों, Kuwait मंत्रालय ने जारी की एडवाइजरी, अनजान कॉल या मैसेज खाली कर सकता है आप लोगों का अकाउंट। सोशल मीडिया पर इस बात की जानकारी दी गई है कि अगर आप लोगों को किसी तरह का फेक कॉल आता है तो उसे रिस्पॉन्ड नहीं करना चाहिए। बताया है कि एक मैसेज तेज़ी से वायरल हो रहा है जिसमें कहा गया कि मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के द्वारा लोगों को पोस्टल शिपमेंट भेजा गया है, लेकिन एड्रेस की सही जानकारी न होने की वजह शिपमेंट को वापस वेयर हाउस भेज दिया गया है। शिपमेंट को वापस अपने घर लाने के लिए एक लिंक पर क्लिक करना होगा। बचाव के लिए किसी भी लिंक पर क्लिक ना करें और ना ही अनजान व्यक्ति से अपनी प्राइवेट जानकारी शेयर करें। इस तरह के मैसेज के आने पर कोई प्रतिक्रिया ना दें। तो दोस्तों, अगर आप लोगों के पास भी ऐसे मैसेज आते हैं और शिपमेंट का कोई वादा किया जाता है तो आप लोग उसे इग्नोर कर दें, उनकी कॉल या मैसेज को रिसीव ना करें, ना ही रिप्लाई दें। साथ ही Kuwait ने भारत में हुए रेल हादसे को लेकर शोक व्यक्त किया है। बताया है कि यह हादसा इंडिया के उड़ीसा में हुआ और इसमें 300 के आसपास लोगों की मौत हो चुकी है। इसी को लेकर Kuwait विदेश मंत्रालय और Kuwait के क्राउन प्रिंस ने भारत में शनिवार को रेल हादसे में मारे गए लोगों के लिए भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को शोक संदेश भेजा और घायलों के जल्द स्वस्थ होने की कामना की। साथ ही Kuwait में रेसिडेंसी परमिट को एक साल तक सीमित करने का प्रस्ताव, Kuwait में जनसंख्या असंतुलन को दूर करने और Kuwait में लेबर को समाप्त करने के लिए रेसिडेंसी परमिट की वैलिडिटी को अधिकतम एक या दो साल तक रेन्यू करने के फैसले को जारी किया जाएगा। रिपोर्ट के अनुसार रेसिडेंसी के ये नए कानून को लेकर ये प्रस्ताव Kuwait के आंतरिक मंत्री शेख तलाल अल खालिद को सौंपा गया है। अगर ये प्रस्ताव पास किया जाता है तो चिकित्सा क्षेत्र में डॉक्टरों, नर्सों और टेक्नीशियन के साथ साथ टीचर शामिल हैं। निजी क्षेत्र में टेक्निकी नौकरियों को हटाकर रेसिडेंसी परमिट को एक साल तक सीमित कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, ये थी Kuwait की कुछ इम्पोर्टेंट अहम तरीन खबरें जो हमने आप तक शेयर करी। ऐसी ही खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।